Hello guys, I am Priyanka Poddar. तो आज हम करने वाले हैं VSEPR theory. So let's do VSEPR theory. And if you are new to this channel then subscribe our channel and press the bell icon ताकि आपको आने वाले हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।
तो अब हम देखते हैं what is VSEPR theory. तो VSEPR theory का अगर नेम को मैं ब्रेक डाउन करूं तो वी एस, वी एस मतलब क्या होता है, वैलेंस शेल, ठीक है। उसके बाद है ई पी, ई पी मतलब इलेक्ट्रॉन पेयर। उसके बाद है आर थ्योरी, आर थ्योरी मतलब रिपल्शन थ्योरी। तो नाम को ब्रेक करके मैंने लिख दिया V S means valence shell, E P means electron pair, R theory means repulsion theory. अब मैं सबसे पहले समझने के लिए इलेक्ट्रॉन पेयर को समझूंगी। इलेक्ट्रॉन पेयर मतलब क्या होता है? एक इलेक्ट्रॉन आपका है, मान लो ये आपका एक इलेक्ट्रॉन है, एक और इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये रहा, ठीक है, इन दोनों को जोड़ दो, इनकी पेयरिंग कर दो, तो ये क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन पेयर होता है, ठीक है। तो बेसिकली अब हम समझते हैं what is electron pair. अब इलेक्ट्रॉन पेयर का दो क्लासिफिकेशन है, एक होता है बॉन्ड पेयर और दूसरा होता है लोन पेयर। अब क्या है, एक कार्बन है, कार्बन के अंदर एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पड़ा है, ठीक है, और एक ये हाइड्रोजन है, उसका इलेक्ट्रॉन ये पड़ा है। इन दोनों को जब मैं जोड़ दूंगी, ठीक है, तो क्या कर रहा है, ये इलेक्ट्रॉन का एक पेयर बन गया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, दोनों जुड़ गए, एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन बन गया। तो ये दोनों ने, कार्बन और हाइड्रोजन ने आपस में बॉन्डिंग बना ली, इन दोनों ने एक बॉन्ड बना लिया। तो ये क्या बना रहे हैं, ये दो इलेक्ट्रॉन एक बॉन्ड पेयर बना रहे हैं, मतलब दो इलेक्ट्रॉन से एक बॉन्ड बन रहा है। सो वी आर टेलिंग कि ये क्या है, कि ये एक बॉन्ड पेयर है। मान लो ये लोन पेयर की बात करें, लोन मतलब क्या होता है, लोनली, अकेले। मान लो ये नाइट्रोजन है, ठीक है, नाइट्रोजन में दो इलेक्ट्रॉन खाली पड़े हैं, अब ये दो इलेक्ट्रॉन जो है वो किसी के साथ पेयरिंग नहीं कर रहे। जैसे कार्बन हाइड्रोजन के साथ जुड़ रहा था, ये नाइट्रोजन किसी के साथ नहीं जुड़ना चाहता, ये अकेला रहना चाहता है। तो ये दो इलेक्ट्रॉन क्या बनाएंगे, एक लोन पेयर। ठीक है, तो यही डिफरेंस है, जो बॉन्डिंग बना लेता है, जब दो चीज़ें आपस में जुड़ गई तो वो एक बॉन्ड पेयर बना देती है, अगर वो अकेली पड़ी रह गई तो इसका मतलब वो लोन पेयर बना रही है। ठीक है, तो बेसिकली दोनों केसेस में क्या है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ, दोनों जुड़ गए तो ये एक इलेक्ट्रॉन का पेयर हुआ। नाइट्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन जुड़ गए, दो इलेक्ट्रॉन क्या बना रहे हैं, जुड़ के एक पेयर बना रहे हैं। एक पेयर मतलब होता है कि दो जोड़े, इलेक्ट्रॉन का पेयर मतलब दो इलेक्ट्रॉन का एक जोड़ा। ठीक है, तो यहाँ भी एक जोड़ा ऑफ इलेक्ट्रॉन है और यहाँ भी एक जोड़ा ऑफ इलेक्ट्रॉन है। तो बेसिकली इलेक्ट्रॉन पेयर का मतलब होता है दो इलेक्ट्रॉन जुड़ने से जो पेयर बना, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन का जुड़ने से एक पेयर बनता है, दैट इज इलेक्ट्रॉन पेयर। अब मैं देखती हूँ व्हाट इज वैलेंस शेल। तो VSEPR theory का V S valence shell, E P electron pair, R theory means repulsion theory. Electron pair अभी मैंने समझ लिया है। अब मैं देखती हूँ व्हाट इज वैलेंस शेल। तो यहाँ पे मेरे पास है कार्बन, ठीक है, कार्बन में चार इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट शेल में होते हैं। तो this is one two three and four. तो कार्बन के पास चार इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट शेल में है, मीन्स वैलेंस शेल के अंदर चार इलेक्ट्रॉन पड़े हैं। तो वैलेंस शेल होता है outer most shell of an element. अब क्या है, अब कार्बन है, ठीक है, अब कार्बन क्या कर रहा है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन के साथ यहाँ पेयर बना रहा है। तो ये इसने पहला बॉन्ड पेयर बना लिया, इसके साथ ये ज्वाइन होके दूसरा हाइड्रोजन भी जुड़ रहा है, इसके साथ तीसरा हाइड्रोजन यहाँ जुड़ रहा है और चौथा हाइड्रोजन यहाँ जुड़ रहा है। ठीक है, तो मैं यहाँ देख सकती हूँ कि कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन थे और वो चारों इलेक्ट्रॉन एक एक हाइड्रोजन के साथ जुड़ गए। तो इस तरीके से इसने बॉन्ड पेयर बना लिए चार के चार, वन टू थ्री एंड फोर। अब क्या है, ये टू डी में तो मुझे ऐसे दिख रहा है, पर बेसिकली क्या हो रहा है, इसके अंदर रिपल्शन हो रही है। सी एच का जो बॉन्ड है ऐसा ही चार बॉन्ड है और जब चार बॉन्ड एक जैसे एक जगह पड़े होंगे तो वो आपस में रिपल्शन करेंगे। इसका मतलब ये सी एच बॉन्ड इस सी एच बॉन्ड को रिपेल करेगा। रिपेल करना मतलब क्या होता है? दूर भागना। एक होता है अट्रैक्ट करना, जुड़ना, और रिपेल मतलब होता है दूर जाना। अब ये भी सी एच बॉन्ड है, ये भी सी एच बॉन्ड है, दोनों क्या है? एक जैसे बॉन्ड। जब एक जैसी चीजें होती हैं तो रिपल्शन आ जाती है। जब दो चीजें एक जैसी हों तो वो एक दूसरे से रिपेल करने लगती हैं, दूर जाने लगती हैं। तो इन दोनों में आ गया रिपल्शन, ठीक है। ये सी एच बॉन्ड, ये सी एच बॉन्ड, यहाँ भी आ जाएगा रिपल्शन, इन दोनों में भी आ जाएगा रिपल्शन, और सेम चीज यहाँ भी आएगी, दैट इज रिपल्शन। अब रिपल्शन के वजह से क्या होगा? रिपल्शन के वजह से ये स्ट्रक्चर जो है वो स्टेबल नहीं रह पाएगा, ठीक है। तो ये आपस में रिपेल करते करते एक स्टेबल फॉर्म में आएंगे, ठीक है। तो जब ये स्टेबल फॉर्म में आएंगे तो ये इस टाइप का स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो ये स्ट्रक्चर जो है वो वेरी अनस्टेबल स्ट्रक्चर है, और अनस्टेबल स्ट्रक्चर स्टेबल होने के लिए क्या करेगा? रिपल्शन करता रहेगा, करता रहेगा, बाद में एक स्टेट ऐसा आएगा जब वो स्टेबल हो जाएगा। तो इन रिपल्शन की वजह से अब ये कार्बन और हाइड्रोजन इस तरीके से ज्वाइन हो जाएंगे। अब ये इस तरीके से ज्वाइन हो जाएंगे और ये आ गए अपने स्टेबल स्टेट में, ठीक है। तो ये रिपल्शन के वजह से फाइनली ये इस टाइप का स्टेबल स्ट्रक्चर गेन करेगा। तो कार्बन इस स्टेट में सबसे ही ज़्यादा स्टेबल है। तो क्या होगा, रिपल्शन करते करते ये लास्ट में कार्बन इस तरीके से हाइड्रोजन के साथ जुड़ जाएगा and this is the equilibrium state. तो अब मैं VSEPR theory को समझ लेती हूँ। तो VSEPR theory में था वैलेंस शेल, तो कार्बन का ये है वैलेंस शेल, उसके अंदर है इलेक्ट्रॉन पेयर। तो वैलेंस शेल ने बनाए इलेक्ट्रॉन के पेयर, तो यहाँ पे चार इलेक्ट्रॉन पेयर बन रहे हैं। अब electron pairs के बीच में रिपल्शन हो गई, ठीक है, यहाँ हम देख रहे हैं रिपल्शन। तो बेसिकली रिपल्शन थ्योरी क्या है, वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन पेयर में रिपल्शन हो गई, मतलब कार्बन के वैलेंस शेल और electron pairs में रिपल्शन हो गई, जिस वजह से इसका स्ट्रक्चर जो है वो अनस्टेबल हो गया। और फाइनली VSEPR theory से मुझे समझ आया कि what will be the stable structure of carbon.
तो VSEPR theory को करने से पहले मैं देख लेती हूँ कुछ रूल्स। अब जब हम VSEPR theory करते हैं तो उसमें क्या होता है, एक होता है मेरा सेंट्रल एटम, जैसे कि ए मेरा है सेंट्रल एटम, इसके साथ यहाँ अटैच किए हुए हैं दो साइड एटम, ठीक है। तो यहाँ पे ए को मैंने सेंट्रल एटम कह दिया, तो दिस इज सेंट्रल एटम, और बी जो है वो है एक साइड एटम, और ये बी भी जो है this is a side atom. तो यहाँ पे जो एटम सेंटर में है उसे बोलते हैं सेंट्रल एटम, और जो एटम साइड में लगे होते हैं जैसे ये और ये, इनको हम बोलते हैं साइड एटम, बिकॉज ये हमारे सेंट्रल एटम के साइड में लगे हुए हैं, ठीक है। तो पूरे चैप्टर में हम लोग यहाँ पे सेंट्रल एटम ए ही यूज करेंगे और साइड एटम बी ही यूज करने वाले हैं। अब मैं देखती हूँ इसका एक एग्जाम्पल। अब इस रूल को समझने के लिए मैं लेती हूँ एक example. This is A L C L three. तो यहाँ पे एल्यूमिनियम एक है तो ये बन जाएगा सेंट्रल एटम, और सी एल थ्री थ्री है तो यहाँ पे क्लोरीन बन जाएगा उसका साइड एटम। तो एल्यूमिनियम जो है वो हो गया सेंट्रल एटम और इसके साथ तीन क्लोरीन अटैच होंगे। तो ये है first chlorine, this is second chlorine and this is third chlorine. अब ये क्या है, क्लोरीन बन गए side atom and aluminium is its central atom. क्योंकि एल्यूमिनियम सेंटर में है तो हम इसे बोलते हैं सेंट्रल एटम, और क्लोरीन एल्यूमिनियम के साइड्स पे लगे हैं, so we call it side atoms. तो अब हम देखते हैं VSEPR theory का रूल नंबर टू। तो ये है मेरा एच टू ओ का स्ट्रक्चर। तो एच टू ओ के स्ट्रक्चर में हमारे पास होते हैं लोन पेयर दो। तो this is first lone pair, this is second lone pair, और इसके अंदर है हमारे पास दो बॉन्ड पेयर। तो दिस इज बॉन्ड पेयर और ये भी है बॉन्ड पेयर। तो मैं देख रही हूँ कि एच टू ओ के स्ट्रक्चर में हमारे पास दो लोन पेयर है और दो बॉन्ड पेयर है। अब क्या होता है, लोन पेयर जो है that is most repulsive in nature. तो लोन पेयर में सबसे ज़्यादा रिपल्शन होती है, मैक्सिमम रिपल्शन।
अब क्या है, लोन पेयर की रिपल्शन बॉन्ड पेयर की रिपल्शन से ज़्यादा होती है। अब क्या देख रही हूँ, यहाँ भी एक लोन पेयर है और यहाँ भी एक लोन पेयर है। इसका मतलब इन दोनों लोन पेयर में बहुत ज़्यादा रिपल्शन होगी। तो यहाँ पे आया lone pair and lone pair repulsion. अब ये रिपल्शन क्या है, ये बहुत ज़्यादा होती है, दिस इज मैक्सिमम रिपल्शन। अब दूसरा रिपल्शन होता है लोन पेयर और बॉन्ड पेयर के बीच में, तो this is lone pair and bond pair repulsion. ये रिपल्शन भी होती है पर ये थोड़ी सी इंटरमीडिएट होती है। अब लोन पेयर और बॉन्ड पेयर की repulsion lone pair lone pair की रिपल्शन से कम होती है, सबसे ज़्यादा इसमें, उसके बाद होती है लोन पेयर बॉन्ड पेयर की रिपल्शन। ठीक है, अब जैसा यहाँ पे है, यहाँ पे भी मेरे पास है लोन पेयर और एक बॉन्ड पेयर, तो यहाँ भी आ रहा है लोन पेयर बॉन्ड पेयर के बीच में रिपल्शन, और ये भी कैसी होगी, इंटरमीडिएट। अब यहाँ पे है ये बॉन्ड पेयर और ये बॉन्ड पेयर, और बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर में सबसे कम रिपल्शन होती है, तो यहाँ पे आया बॉन्ड पेयर और बॉन्ड पेयर के बीच में रिपल्शन, जो कि है मिनिमम। अब VSEPR theory के हिसाब से सबसे ज़्यादा रिपल्शन होती है लोन पेयर लोन पेयर के बीच में, उसके बाद लोन पेयर और बॉन्ड पेयर की रिपल्शन आती है, और सबसे कम रिपल्शन होती है बॉन्ड पेयर और बॉन्ड पेयर के बीच में। तो किसी भी स्ट्रक्चर में जब मेरे पास लोन पेयर बॉन्ड पेयर कुछ भी आ जाए तो वहाँ रिपल्शन डिसाइड करने के लिए ये रूल काम आएगा। मतलब सबसे ज़्यादा रिपल्शन हम देखेंगे लोन पेयर और लोन पेयर में, उसके बाद रिपल्शन लोन पेयर और बॉन्ड पेयर की आएगी, जो कि है इंटरमीडिएट, और सबसे कम रिपल्शन होने वाली है बॉन्ड पेयर और बॉन्ड पेयर के बीच में। So basically minimum repulsion, maximum repulsion and this is intermediate repulsion.
तो this is the order of repulsion in the decreasing order. ये डिसाइड करेगा किसी भी मॉलिक्यूल का क्या स्ट्रक्चर बनेगा। तो ये थे दो रूल VSEPR theory के। अब VSEPR theory के ये दो रूल्स आगे के स्ट्रक्चर्स में हमें डिसाइड करने में काम आएंगे कि हमारा स्ट्रक्चर क्या बनने वाला है। So these rules are most important rules which decide the structure of a molecule. और ये चीज़ें हम बार-बार आगे जाके पढ़ते रहेंगे ताकि ये हमें स्ट्रक्चर समझने में हमारी मदद कर सके। तो ये है बेरियम क्लोराइड। तो बेरियम के साथ ये दो बॉन्ड लगे हुए हैं और ये रैंडमली लगे हुए हैं, पर रिपल्शन होते होते ये इक्विलिब्रियम स्टेट पे आएगा। अब ये इक्विलिब्रियम स्टेट पे आ गया है। तो VSEPR theory के अकॉर्डिंग ये हुआ इसका स्ट्रक्चर। तो अब हम देखते हैं बोरोन ट्राइफ्लोराइड। तो अब इसके साथ लगे हुए हैं ये तीन बॉन्ड पेयर और इन बॉन्ड्स के बीच में होगा रिपल्शन। रिपेल होते होते ये इक्विलिब्रियम पोजीशन पे आएंगे। तो अब ये इक्विलिब्रियम पोजीशन पे आ गया है। तो VSEPR theory के अकॉर्डिंग ये अब इस तरीके का दिखेगा। तो आई होप VSEPR theory आपको थोड़ी-थोड़ी समझ आ रही होगी। तो अब हम शुरू करते हैं VSEPR theory का Formula Method. इस Formula Method से हम क्या करेंगे, हम निकालेंगे कि किसी भी स्ट्रक्चर के लिए इलेक्ट्रॉन पेयर कितने हैं, बॉन्ड पेयर कितने हैं और लोन पेयर कितने हैं। ठीक है, तो पहले हम इनको कैलकुलेट कर लेंगे, उस हिसाब से स्ट्रक्चर को प्रेडिक्ट कर लेंगे। ठीक है, अब सबसे पहले मैं एग्जांपल लिखती हूँ जीनॉन एफ टू। ठीक है, तो मैं सॉल्व करूंगी पहले एक्स जी एफ टू का स्ट्रक्चर। अब इसके लिए सबसे पहले मेरे पास है इलेक्ट्रॉन पेयर का फॉर्मूला। तो इलेक्ट्रॉन पेयर क्या होता है, half the number of valence electron of central atom plus number of side atoms.
अब इस फॉर्मूले से मैं इसे निकालती हूँ। तो electron pair is equal to half, अब पहले क्या निकालना है, number of valence electron of central atom. तो सेंट्रल एटम होगा एक्सी, क्योंकि ये एक है नंबर में, तो इसके पास कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं हमें पता है आठ होते हैं। तो यहाँ मैंने पुट कर देना है eight plus number of side atom. Side atom कितने हैं, तो फ्लोरीन है साइड एटम, ये कितना है टू इन नंबर, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगी प्लस टू। तो सॉल्व करके आया हाफ इंटू टेन, तो हमें मिला यहाँ से फाइव। इसका मतलब इलेक्ट्रॉन पेयर हमारे पास आ गया फाइव। अब निकालना है मुझे बॉन्ड पेयर। तो बॉन्ड पेयर क्या होता है, नंबर ऑफ साइड एटम्स। तो हमारे पास साइड एटम कितने हैं, फ्लोरीन कितना है दो, तो यहाँ से मेरे को मिल गया कि हमारा बॉन्ड पेयर आ गया टू। अब क्या होता है, मुझे लोन पेयर निकालना है। तो लोन पेयर क्या होता है, जब मैं electron pair minus bond pair कर दूं तो लोन पेयर मिलता है। तो ये कितना है फाइव माइनस टू, तो लोन पेयर मुझे मिल गया थ्री। तो यहाँ से मुझे डिटेल्स मिल गई विद द फॉर्मूला कि इलेक्ट्रॉन पेयर है पाँच, बॉन्ड पेयर है दो और लोन पेयर है तीन। अब मैं स्ट्रक्चर ड्रॉ करूंगी। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, जीनॉन लिया। अब मुझे पता है कि क्या होता है, one two three four and five. तो यहाँ पे लोन पेयर है थ्री। अब लोन पेयर जो है वो स्टेबल में स्ट्रक्चर तभी होता है जब हम उसे इक्वेटोरियल पोजीशन पे रखें। तो यहाँ पे ये है इक्वेटोरियल पोजीशन, यहाँ पे मैं तीन लोन पेयर ड्रॉ कर दूंगी। तो इस तरीके से मैंने तीन लोन पेयर यहाँ पे ऐड कर दिए। अब मेरे पास है दो बॉन्ड पेयर, तो एक बॉन्ड पेयर मैं यहाँ पे कर दूंगी, एक एफ यहाँ पे, एक एफ यहाँ पे। तो अब मैंने देखना है कि स्ट्रक्चर का क्या नेम होगा। अब क्या है, मैं लोन पेयर को नेग्लेक्ट करूंगी और ध्यान दूंगी बॉन्ड पेयर की तरफ। तो बॉन्ड पेयर मेरा क्या है, स्ट्रेट लाइन बना रहा है, ठीक है। तो this is a linear structure. तो Formula Method में हम क्या करते हैं, पहले हम उसमें इलेक्ट्रॉन पेयर, बॉन्ड पेयर और लोन पेयर निकालते हैं, फिर इन तीनों को यूज करके हम उस मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर प्रेडिक्ट करते हैं और उसे बना लेते हैं। अब मैं देखती हूँ NH2 नेगेटिव का स्ट्रक्चर। तो बेसिकली क्या है, ये एक एनायन है जिस पे नेगेटिव चार्ज है, तो इसका हम निकालते हैं, ठीक है।
तो सबसे पहले हम निकालेंगे इलेक्ट्रॉन पेयर। तो यहाँ से आ जाएगा half number of valence electron of central atom. तो सेंट्रल एटम है नाइट्रोजन और नाइट्रोजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है फाइव, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगी five plus number of side atom. तो कितने साइड एटम है? दो, तो यहाँ पे आ गया टू। अब क्या है, इस पे एक नेगेटिव चार्ज है, ठीक है, तो नेगेटिव चार्ज होगा तो यहाँ पे प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, दिस इज एनायन। एनायन मतलब माइनस वन नेगेटिव चार्ज इस पे है। जब माइनस वन नेगेटिव चार्ज है तो वो इसमें जाके ऐड हो जाएगा। मान लो आपने एक कैटायन ले लिया, कैटायन मतलब पॉजिटिव चार्ज, तो जितना चार्ज यहाँ पे होगा वो उसमें से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। तो ये एक एनायन है जिसपे कि नेगेटिव चार्ज है, तो यहाँ नेगेटिव चार्ज है माइनस वन, तो इसलिए हमने यहाँ पे प्लस वन किया है। मान लो कि ये माइनस टू होता तो यहाँ पे हो जाता प्लस टू। तो आगे हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हो गया हाफ इंटू एट, सॉल्व करके मिला मुझे फोर। तो सबसे पहली बात कि इलेक्ट्रॉन पेयर मुझे मिल गया है फोर। अब मैं देखूंगी बॉन्ड पेयर। तो बॉन्ड पेयर होता है नंबर ऑफ साइड एटम्स। अब साइड एटम यहाँ पे कितने हैं, यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, तो साइड एटम हुए टू, तो यहाँ पे आया टू। तो यहाँ पे मैं लिखूंगी bond pair is equal to two. अब निकालूंगी लोन पेयर। लोन पेयर होता है electron pair minus bond pair. तो ये मिल गया मुझे फोर माइनस टू, तो लोन पेयर मुझे मिल गया टू। अब मैं इसका स्ट्रक्चर बनाऊंगी, ठीक है। तो यहाँ पे फोर इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं। तो अब मैं इसका स्ट्रक्चर बनाती हूँ। तो चार इलेक्ट्रॉन पेयर है, मतलब कि टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर होगा। तो अब मैं इसका स्ट्रक्चर बनाती हूँ। तो यहाँ पे क्या है, चार इलेक्ट्रॉन पेयर मतलब टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर। तो मैंने ये नाइट्रोजन सेंटर एटम लगाया, वन टू थ्री एंड फोर, ठीक है। तो अब हम देखते हैं लोन पेयर को। तो लोन पेयर यहाँ पे मेरे पास दो है, तो एक लोन पेयर मैंने यहाँ लगा दिया और एक लोन पेयर मैं यहाँ लगा दूंगी। अब ये हो गए दो लोन पेयर और अब है हमारे पास दो बॉन्ड पेयर। तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन और दूसरा हाइड्रोजन यहाँ पे, ठीक है। अब ये स्ट्रक्चर बन गया, बट हमें पता है कि this is lone pair, this is lone pair. तो यहाँ पे लोन पेयर लोन पेयर के बीच में रिपल्शन होती है। तो ये फाइनल स्ट्रक्चर हमारा इस तरीके का बन जाएगा।
तो जैसा कि मुझे पता है कि यहाँ भी लोन पेयर है और यहाँ भी लोन पेयर, तो यहाँ पे क्या होगा, रिपल्शन शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो रिपल्शन होने के बाद ये रिपल करते रहेंगे और फाइनली जाके एक हमें स्ट्रक्चर मिलेगा जिसमें वो मोस्ट स्टेबल पोजीशन पे होगा। तो वो इस तरीके से बनेगा जो कि हम पहले भी पढ़ चुके हैं। तो ये हमारा फाइनल स्ट्रक्चर बन जाएगा इस तरीके का, ठीक है। अब मैं इसकी नेमिंग करूंगी। नेमिंग करते वक्त लोन पेयर को निग्लेक्ट किया जाएगा, बॉन्ड पेयर की तरफ देखेंगे। तो बॉन्ड पेयर क्या है, इस टाइप की शेप बना रहा है। ये कौन सी शेप है, बेंट शेप या वी शेप। तो हमें स्ट्रक्चर मिला बेंट या वी शेप। तो इस तरीके से Formula Method से मैंने इसका भी शेप निकाल लिया। अब ये चीज तो मैंने बना दी, पर अभी भी ये कंप्लीट नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है वो नेगेटिव चार्ज रह गया, ठीक है। तो इस स्ट्रक्चर को मैं इस तरीके से ब्रैकेट में डाल के और उस नेगेटिव चार्ज को यहाँ पे ड्रॉ कर दूंगी। अब ये मेरा स्ट्रक्चर कंप्लीट माना जाएगा। तो this is the structure of NH2 negative. तो इस तरीके से हम Formula Method से इसका स्ट्रक्चर, शेप सब निकाल के यहाँ पे लिखेंगे। तो अब मैं देखती हूँ H3O positive का स्ट्रक्चर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम Electron pairs निकालेंगे। तो इलेक्ट्रॉन पेयर का फॉर्मूला क्या है, half number of valence electron of central atom. तो ऑक्सीजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होता है, 6। तो यहाँ पे हम लिख देंगे 6 plus number of side atom, कितने लगे हुए हैं, 3 हाइड्रोजन लगे हैं। तो साइड एटम क्या है, हाइड्रोजन, और कितना है, 3। तो ये हो गया 3। अब क्या है, यहाँ पे हमें यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है क्योंकि ये कटायन है, तो जितने पॉजिटिव चार्ज हैं वो क्या होंगे, कटायन के केस में सब्ट्रैक्ट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस वन है तो यहाँ सब्ट्रैक्ट होएगा माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ पे सॉल्व करके आया हाफ इंटू एट, तो सॉल्व करके मिला मुझे 4, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन पेयर आ गया 4। अब आपने आगे जाके इसका निकालना है what will be the bond pair, what will be the lone pair and what will be the structure. तो आप लोग आगे उसी Formula Method को यूज करके ये तीनों चीजें निकाल के मुझे बताएंगे कि आपका क्या है।
सो गाइज, अगर आपको VSEPR theory करना है तो दिस वीडियो इज सफिशिएंट। पर अगर आपको VSEPR theory के सारे स्ट्रक्चर्स को समझना है, उनको बनाना सीखना है, then you can check out our next video. So you can check out our VSEPR part 2. I am Priyanka Poddar from Play Chemistry and thanks for watching this video.